राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, sanskar ki baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ brihaspativar vrat katha. बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, katha को जब भी सुने पूरी सुने। पूरी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय बृहस्पति देव, जय विष्णु भगवान की, जय लक्ष्मी माँ की जरूर लिखें। बंधुओं, बृहस्पतिवार की vrat katha और पूर्ण पूजा विधि मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। बंधुओं, बृहस्पतिवार की katha बृहस्पतिवार के दिन सुनी जाती है। बंधुओं, यदि आप बृहस्पति देव का vrat नहीं भी करते तो बृहस्पतिवार को बृहस्पति देव की katha सुनने मात्र से बृहस्पति देव प्रसन्न होकर आपको अपार धन प्रदान करते हैं। बंधुओं, बृहस्पति देव के vrat धन, यश, विद्या के लिए ही किए जाते हैं और स्त्रियों को ये vrat जरूर करना चाहिए। कुंवारी कन्याएं भी बृहस्पति देव के vrat को कर सकती हैं। ऐसा करने से उनकी शादी शीघ्र हो जाती है। बंधुओं, बृहस्पतिवार के दिन पीले वस्त्र पहने और पीले पुष्पों से बृहस्पति देव की पूजा अर्चना करें। भोजन भी चने की दाल का ही होना चाहिए, जैसे कि आप बेसन के पूड़े बनाकर खा सकते हैं, बेसन का हलवा बनाकर खा सकते हैं, पर ये दोनों चीजें नमक रहित होनी चाहिए, अर्थात इसमें नमक नहीं खाना चाहिए। बंधुओं, पूजन के समय चने की दाल, गुड़, पीले कपड़े, पीले चंदन, पीले पुष्प का प्रयोग करना चाहिए। पूजन के पश्चात katha सुननी चाहिए। बृहस्पति देव के vrat के करने से बृहस्पति देव अति प्रसन्न होते हैं। वह अपने भक्तों को धन और विद्या प्रदान करते हैं।
किसी गांव में एक साहूकार रहता था। उसके घर में अन्न, वस्त्र और धन किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं थी, परंतु उसकी स्त्री बहुत ही कृपण थी। किसी भिक्षुक को कुछ नहीं देती, सारे दिन घर के काम काज में लगी रहती। एक समय एक साधु महात्मा बृहस्पतिवार के दिन उसके द्वार पर आए और भिक्षा की याचना की। स्त्री उस समय घर का आंगन लीप रही थी, इस कारण साधु महाराज से कहने लगी, महाराज, इस समय तो मैं लीप रही हूँ, आपको कुछ नहीं दे सकती, फिर किसी दिन अवकाश के समय आना। साधु महात्मा खाली हाथ चले गए। कुछ दिन के बाद वही साधु महाराज फिर आए और उसी तरह भिक्षा मांगी। साहूकारनी उस समय लड़के को खिला रही थी। कहने लगी, महाराज, मैं क्या करूं, अवकाश ही नहीं है, इसलिए आपको भिक्षा नहीं दे सकती। तीसरी बार महात्मा आए तो उसने उन्हें उसी तरह से टालना चाहा, परंतु महात्मा जी कहने लगे कि यदि तुमको बिल्कुल अवकाश हो जाए तो मुझको भिक्षा दोगी? साहूकारनी कहने लगी, हाँ महाराज, यदि ऐसा हो जाए तो आपकी बहुत कृपा होगी। साधु महात्मा जी कहने लगे, अच्छा, एक उपाय बताता हूँ। तुम बृहस्पतिवार को दिन चढ़ने पर उठो, सारे घर में झाड़ू लगाकर कूड़ा एक कोने में जमा कर दो, घर में चौका इत्यादि मत लगाओ। फिर स्नान करके घर वालों से कह दो कि उस दिन सब हजामत अवश्य बनवाएं। रसोई बनवाकर चूल्हे के पीछे रख दो, सामने कभी ना रखो। सायंकाल को अंधेरा होने के बाद दीपक जलाया करो। बृहस्पतिवार को पीले वस्त्र मत धारण करो, ना पीले रंग की चीजों का भोजन करो। यदि ऐसा करोगी तो तुमको घर का कोई काम नहीं करना पड़ेगा। साहूकारनी ने ऐसा ही किया। बृहस्पतिवार को दिन चढ़े उठी, झाड़ू लगाकर कूड़े को घर में जमा कर दिया। पुरुषों ने हजामत बनवाई, भोजन बनाकर चूल्हे के पीछे रखा। वह कई बृहस्पतिवारों को ऐसा ही करती रही। अब कुछ काल बाद उसके घर में खाने को दाना ना रहा। थोड़े दिनों बाद वही महात्मा फिर आए और भिक्षा मांगी, परंतु सेठानी ने कहा कि महाराज, मेरे घर में खाने को अन्न ही नहीं।
आपको क्या दे सकती हूँ। तब महात्मा ने कहा कि जब तुम्हारे घर में सब कुछ था तब भी तुम कुछ नहीं देती थी, अब पूरा पूरा अवकाश है तब भी कुछ नहीं दे रही हो, तुम क्या चाहती हो वह कहो। तब सेठानी ने हाथ जोड़कर प्रार्थना की, महाराज अब कोई ऐसा उपाय बताओ कि मेरे पहले जैसा धन धान्य हो जाए। अब मैं प्रतिज्ञा करती हूँ कि जैसा आप कहेंगे वैसा ही अवश्यमेव करूंगी। तब महात्मा जी ने कहा, बृहस्पतिवार को प्रातः काल उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो, घर को गौ के गोबर से लीपो, घर के पुरुष हजामत ना बनवाएं, भूखों को अन्न वस्त्र देती रहा करो, ठीक सायंकाल दीपक जलाओ। यदि ऐसा करोगी तो तुम्हारी सब मनोकामनाएं भगवान बृहस्पति देव की कृपा से पूर्ण होगी। सेठानी ने ऐसा ही किया और उसके घर में धन धान्य वैसा ही हो गया जैसा कि पहले था। इस प्रकार भगवान बृहस्पति देव की कृपा से अनेक प्रकार के सुख भोग कर दीर्घ काल तक जीवित रही। बृहस्पति देव जो जिस भावना से vrat करता है उसकी वैसी मनोकामना शीघ्र पूर्ण कर देते हैं। बोलो बृहस्पति देव महाराज की जय। ओम जय बृहस्पति देवा, स्वामी जय बृहस्पति देवा। छिन छिन भोग लगाऊं, छिन छिन भोग लगाऊं, कदली फल मेवा। ओम जय बृहस्पति देवा। तुम पूरन परमात्मा, तुम अंतर्यामी, स्वामी तुम अंतर्यामी। जगत पिता जगदीश्वर, जगत पिता जगदीश्वर, करुणा निधि स्वामी। ओम जय बृहस्पति देवा। चरणामृत अति निर्मल, सब पातक हरता, स्वामी सब पातक हरता। सकल मनोरथ दायक, सकल मनोरथ दायक, कृपा करो भरता। ओम जय बृहस्पति देवा। तन मन धन अर्पण कर, जो जन शरण पड़े, स्वामी जो जन शरण पड़े। प्रभु स्वयं प्रगट हो, प्रभु स्वयं प्रगट हो, आकर द्वार खड़े। ओम जय बृहस्पति देवा।
दीन दयाल दयानिधि भगतन हितकारी, स्वामी भगतन हितकारी। पाप दोष दुख हरता, पाप दोष दुख हरता, भव बंधन हारी। ओम जय बृहस्पति देवा। सकल मनोरथ दायक सब संशय टारी, स्वामी सब संशय टारी। विषय विकार मिटाओ, विषय विकार मिटाओ, संतन सुखकारी। ओम जय बृहस्पति देवा। जो कोई आरती तेरी प्रेम सहित गावे, स्वामी प्रेम सहित गाए। जेठानंद आनंद कंद, जेठानंद आनंद कंद, निश्चय फल पावे। ओम जय बृहस्पति देवा। ओम जय बृहस्पति देवा, स्वामी जय बृहस्पति देवा। छिन छिन भोग लगाऊं, छिन छिन भोग लगाऊं, कदली फल मेवा। ओम जय बृहस्पति देवा।
बोलो बृहस्पति देव गुरु महाराज की जय। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।